हेलो दोस्तों, झारखंड टॉक में आपका स्वागत है। आज इस लेक्चर से हम शुरू करेंगे झारखंड में हुए जनजातीय विद्रोहों, tribal revolts के बारे में। मतलब कि अंग्रेजों के आने के समय और उसके बाद झारखंड में जितने भी आदिवासियों द्वारा विद्रोह किए गए उन सब के बारे में मैं एक एक कर सभी के बारे में आप लोगों को डिटेल से बताऊंगा। ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है आप लोगों को पता ही होगा। जेपीएससी हो, जेएसएससी हो या झारखंड में जितने भी competitive exams हुए हैं, आप उनके क्वेश्चंस उठा के देख लीजिए, इस टॉपिक से आपको सवाल मिल ही जाएंगे। तो tribal revolts में आपको तीन चार चीज़ें याद रखनी है। एक तो ईयर कि विद्रोह किस साल या कब से कब तक हुआ था, ईयर तो आपको याद रखना ही होगा। इसके अलावा लीडर कौन था, मतलब कि विद्रोह को लीड किसने किया था, जो इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं एग्जाम में उनके नाम पूछ लिए जाते हैं। और विद्रोह को दबाने या कुचलने के लिए किस अंग्रेज को भेजा गया था। और साथ ही आपको विद्रोह का इम्पैक्ट भी याद रखना है कि विद्रोह खत्म होने के बाद उसका इम्पैक्ट क्या हुआ। जैसे कि 1831 और 32 का कोल विद्रोह के बाद छोटनागपुर की शासन व्यवस्था में महत्वपूर्ण बदलाव किया गया और फिर यहाँ बंगाल के सामान्य कानून की जगह 1833 का रेगुलेशन 7 लाया गया और जिसके तहत दक्षिण पश्चिम सीमांत एजेंसी यानी कि साउथ वेस्ट फ्रंटियर एजेंसी 1934 बनाया गया। आगे आने वाले लेक्चर्स में हम इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। और साथ में आपको रीज़न भी याद रखना है। इससे क्या होगा कि आपको ईयर याद रखने में आसानी होगी, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम्स में घटनाक्रम क्रोनोलॉजी पूछ लिया जाता है कि कौन सा विद्रोह पहले हुआ और कौन सा बाद में। तो वीडियो के लास्ट में हम टॉपिक से रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, इससे हमें ये पता चलेगा कि एग्जाम्स में किस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि झारखंड में जो जनजातीय विद्रोह हुए उन विद्रोहों के होने के क्या-क्या कारण थे, अंग्रेजों ने ऐसा क्या किया था कि यहाँ के आदिवासियों को विद्रोह करना पड़ा। तो सबसे इंपॉर्टेंट कारण था अंग्रेजों द्वारा आदिवासियों की आंतरिक स्वायत्तता पर हस्तक्षेप, मतलब कि आदिवासियों के जो इंटरनल मैटर्स थे उन पर अंग्रेजों ने इंटरफेयर किया था। हम लोगों को पता है कि यहाँ के, यहाँ के मतलब झारखंड के जो आदिवासी थे वो काफ़ी पहले से आंतरिक स्वायत्तता की स्थिति में रहते थे, मतलब कि इंटरनल ऑटोनॉमी थी। बाहर चाहे किसी भी राजा या मुगल शासन के अधीन रहे हों, इनके आंतरिक मामलों में किसी ने दखलंदाजी नहीं की थी। लेकिन अंग्रेजों ने आते साथ ही इनके इलाकों पर तो अधिकार किया ही, साथ ही इनके जो रहन सहन के तरीके थे उनको भी बदलने की कोशिश करने लगे। तो इससे आदिवासी विद्रोह करने को मजबूर हो गए। आप आज भी झारखंड में देखते होंगे कि आदिवासियों के जाति धर्म जैसे आंतरिक मामलों या जमीन की बात आती है तो लोग तुरंत उग्र हो जाते हैं और विरोध करने लगते हैं। और इसके अलावा दूसरा कारण था आदिवासी मुखियाओं पर नियंत्रण। अंग्रेजों को लगता था कि इन आदिवासियों के जो मुखिया या हेड या जो लीडर थे वे मूर्ख थे, अंधविश्वासी लोग थे और केवल भोग विलास या मौज मस्ती किया करते थे। तो इनके अंडर जो आदिवासी थे उनको अच्छा जीवन नहीं मिल रहा था। तो अंग्रेजों ने सोचा कि इन आदिवासियों की भलाई करने के लिए पहले इनके मुखियाओं को अपने नियंत्रण में यानी कि अपने कंट्रोल में करना होगा।
तो अंग्रेजों ने मुखियाओं को अपने नियंत्रण में करना शुरू किया, तो इसका भी आदिवासियों ने विद्रोह किया। और इसके अलावा दूसरा कारण था कि आदिवासियों पर ब्रिटिश प्रांत में बनाए गए कानूनों का लागू करना। अंग्रेजों ने जो अंग्रेजी कानून बनाए थे अपने इलाकों के लिए, अंग्रेज चाहते थे कि आदिवासी भी उन कानूनों का पालन करें। तो अंग्रेजों ने बाकी लोगों और आदिवासियों में फ़र्क करना ज़रूरी नहीं समझा, आदिवासियों को भी बाकी लोगों की तरह ही ट्रीट करने लगे। इसके अलावा दूसरा कारण था अधीनस्थ कर्मचारियों द्वारा शोषण। अधीनस्थ कर्मचारी मतलब अंग्रेजों द्वारा नियुक्त किए गए कर्मचारी। ये कर्मचारी ज़्यादातर बिहार और बंगाल इलाके के होते थे, मतलब कि झारखंड क्षेत्र से बाहर के होते थे। अंग्रेज इनको कंपनी शासन की स्थापना के लिए रखते थे, लेकिन ये लोग झारखंड के भोले भाले आदिवासियों का केवल शोषण करते थे। और ये जो बाहरी या नॉन झारखंडी लोग थे, वे आदिवासियों को हीन यानी इन्फीरियर समझते थे। उनको लगता था कि ये जंगली टाइप के लोग हैं, वे खुद को इनसे ऊपर समझते थे, इसलिए कभी इनकी भलाई करने के बारे में नहीं सोचते थे, केवल इनको परेशान करते थे। और आदिवासी इन लोगों को दिकू कहते थे। एक्चुअली दिकू जो वर्ड है वो दिक से निकला है। दिक मतलब होता है परेशान करने वाला। तो बाहरी लोग जो इन्हें परेशान करते थे, आदिवासी उनको दिकू कहने लगे। और अगला कारण था राजाओं और जमींदारों का असंतोष। मतलब कि उस समय यहाँ के जो लोकल राजा या जमींदार थे, जैसे पलामू का राजा जयनाथ सिंह था, रामगढ़ के राजा मुकुंद सिंह, ढालभूम का राजा जगन्नाथ ढाल, और भी कई संताल परगना या मानभूम इलाके के जो जमींदार या राजा थे, अंग्रेजों ने उनको उनके पद या जो उनकी गद्दी थी उनसे हटा दिया था और अपने लोगों को बैठाया हुआ था। तो इन लोगों में काफ़ी गुस्सा था और इन्होंने आदिवासियों को अंग्रेजों के खिलाफ भड़काया और विद्रोह किया। एक और कारण था कृषि की समस्या। यहाँ के जो आदिवासी थे वो जंगलों पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहते थे। जंगलों से उनको फल फूल, जड़ी बूटी, लकड़ी वगैरह मिलती थी। वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे, जिससे उनका अपना गुजारा चलता था। और यहाँ के आदिवासी स्थानांतरित कृषि करते थे। स्थानांतरित कृषि मतलब शिफ्टिंग कल्टीवेशन, मतलब कि जगह बदल बदल कर खेती करते थे। एक साल यहाँ तो दूसरे साल कहीं और। अच्छी पैदावार के लिए ऐसा करते थे, लेकिन अंग्रेजों ने उन्हें एक जगह खेती करने के लिए मजबूर किया। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में अस्थायी बंदोबस्त मतलब कि परमानेंट सेटलमेंट लाया गया। कॉर्नवालिस का नाम आप सबने सुना होगा, जो कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल था 1786 से लेकर 1793 तक। लॉर्ड कॉर्नवालिस को father of civil services in India भी कहा जाता है। इसी के समय में परमानेंट सेटलमेंट लाया गया। इसने आदिवासियों के जीवन और उनके रहन सहन को पूरा बदल दिया। अब उनको एक ही जगह पर खेती करना होता था और अंग्रेज उनसे लगान यानी टैक्स वसूलने लगे और धीरे-धीरे टैक्स बढ़ता गया और आदिवासी किसान टैक्स चुकाने के लिए जमींदारों और साहूकारों के चंगुल में फंसते गए और लगान नहीं देने पर जमींदार उनकी जमीनों पर कब्जा कर लेते थे। और 1770, 77 और 1800 में झारखंड में बहुत भयंकर अकाल पड़ा। इस समय बहुत सारे आदिवासी तो कहीं और चले गए, पर जो नहीं गए उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया, क्योंकि अंग्रेज अकाल होने के बावजूद उनसे कर वसूलते थे। इसके अलावा अंग्रेजों ने आदिवासियों की प्रथाओं यानी कि जो जनजातीय प्रथाएं थी उन पर भी हस्तक्षेप किया। अंग्रेजों ने आदिवासी समाज में जो कुरीतियां थी, मतलब कि जो अंधविश्वास और बुराइयां थी, उनको दूर करने के लिए कानून बनाए। आपने विलियम बेंटिक का नाम सुना होगा। ये पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे 1828 से लेकर 1835 तक, और इसने 1829 में सती प्रथा को खत्म करवाया था। राजा राममोहन राय भी सती प्रथा खत्म करवाने में शामिल थे। राजा राममोहन राय का नाम तो आप सबने सुना ही होगा। तो विलियम बेंटिक के समय में सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए कई नियम कानून बनाए गए थे और यहाँ के आदिवासियों को इन नियमों को मानने के लिए मजबूर किया जाने लगा। तो इसका आदिवासियों ने विरोध किया और ये भी विद्रोह का एक कारण बना। इसके अलावा जो ईसाई धर्म प्रचारक थे, ये आदिवासियों की मदद या सेवा करते थे और इनको पढ़ाते या शिक्षित करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन साथ ही ये ईसाई धर्म का भी प्रचार कर रहे थे और जो जनजातीय धर्म या आदिवासियों के जो विश्वास थे उनको अच्छा नहीं मानते थे, उनके विरुद्ध बोलते थे। तो ये सब यहाँ के आदिवासियों को पसंद नहीं आया। तो ये सब रीज़न थे। इसके अलावा भी कई छोटे बड़े कारण थे जिस कारण से यहाँ के जनजातीय आदिवासी लोगों ने विद्रोह किया था। तो चलिए अब देखते हैं ढाल विद्रोह के बारे में, जो 1767 से लेकर 1777 तक चला था। ढाल विद्रोह हुआ था यहाँ ईस्ट सिंहभूम के इलाके में। ये अभी का जो ईस्ट सिंहभूम जिला है, यहाँ ढालभूम का इलाका हुआ करता था। ढाल विद्रोह को झारखंड में अंग्रेजों के विरुद्ध पहला जनजातीय विद्रोह माना जाता है। ढाल विद्रोह जगन्नाथ ढाल के नेतृत्व में हुआ था। हुआ क्या था कि सत्रह सौ सड़सठ में कैप्टन फर्ग्यूसन को ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा सिंहभूम पर अधिकार करने के लिए भेजा गया था। तो कैप्टन फर्ग्यूसन ने ढालभूम पर कब्जा करके पहले तो जगन्नाथ ढाल को राजा बनाया, लेकिन अंग्रेजों के जाते ही जगन्नाथ ढाल ने खुद को स्वतंत्र घोषित कर दिया और कर देना भी बंद कर दिया। तो अगले साल 1768 में लेफ्टिनेंट रुक को भेजा जगन्नाथ ढाल को समझाने के लिए, लेकिन जगन्नाथ ढाल तो भाग गया और लेफ्टिनेंट रुक ने जगन्नाथ ढाल के छोटे भाई नीमू ढाल को बंदी बना लिया और उसे अपने साथ ले गया। और फिर इसके बाद कैप्टन चार्ल्स मॉर्गन को भेजा गया और चार्ल्स मॉर्गन ने क्या किया कि जगन्नाथ ढाल को हटाकर नीमू ढाल को राजा बना दिया। तो इसका जगन्नाथ ढाल ने विरोध किया और इस विरोध में स्थानीय लोगों ने भी उसका साथ दिया। तो 1777 तक जगन्नाथ ढाल का विद्रोह या विरोध चलता रहा और फिर फाइनली 1777 में अंग्रेजों ने परेशान होकर जगन्नाथ ढाल को फिर से राजा बना दिया। तो इस तरह जगन्नाथ ढाल 1767 से 1777 तक 10 सालों तक विद्रोह करता रहा। तो ये जो जगन्नाथ ढाल का 10 सालों का विद्रोह था, इसे ही ढाल विद्रोह कहा जाता है। तो इस ढाल विद्रोह का आपको ईयर याद रखना है 1767 से 1777 तक। और विद्रोह का नेता या जो लीडर था वो तो जगन्नाथ ढाल था, और विद्रोह को दबाने के लिए पहले भेजा गया था लेफ्टिनेंट रुक को, उसके बाद चार्ल्स मॉर्गन को। तो इस विद्रोह में बस इतना ही याद रखना है। और इस विद्रोह से रिलेटेड लास्ट में एक क्वेश्चन है कि अंग्रेजों के विरुद्ध झारखंड के प्रथम जनजातीय विद्रोह ढाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बिरसा मुंडा, तिलका मांझी, जगन्नाथ ढाल या मुकुंद सिंह ने? तो बिरसा मुंडा का विद्रोह तो आप सबको पता ही होगा।
1899 से 1900 तक चला था। और तिलका मांझी, तिलका मांझी का आंदोलन हुआ था 1784-85 में। और ये जो मुकुंद सिंह है, मुकुंद सिंह आप लोगों को याद है, ये रामगढ़ का राजा था। जब अंग्रेज हजारीबाग वाले इलाके पर कब्जा कर रहे थे उस समय ये रामगढ़ का राजा था। तो इसका आंसर है जगन्नाथ ढाल। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे चुआर विद्रोह के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को काफ़ी कुछ जानने को मिला, और वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप मुझसे इन सोशल मीडियाज़ पर जुड़ सकते हैं या मुझे इस मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं। Thank you so much. जोहार।